हेलो गाइस, Annu Desi Tadka में आपका स्वागत है। जैसे कि आप देख सकते हैं क्रिस्पी फ्राई बेबी corn. तो देखिए हमने आज हमारी रेसिपी में ये क्रिस्पी फ्राई बेबी corn बनाया है, जो कि झटपट बन गया है। अन्नू देसी तड़का में आपका स्वागत है। चलिए इस रेसिपी को हम शुरू करते हैं। यहाँ मैंने 200 ग्राम corn लिया है, जिसको मैंने उबाल लिया था। एक से दो मिनट के भाप में पानी उबाल के इसको मैंने एक भाप में उबाल लिया है। अब इसको हम कोटिंग लगाएंगे मसाला फ्राई करने के लिए। तो यहाँ मैंने बाउल रख लिया है, इस बाउल में मैंने corn को डाल लिया है। तो देखिए सारे corn मैंने डाल लिए हैं इस बाउल में। अब मैं इसमें कोटिंग के लिए मसाला लगाऊंगी। तो सबसे पहले हम यहाँ पे देखिए ये कॉर्नफ्लोर डालेंगे इसमें हम। तो ये देखिए बढ़िया से देखिए उबल गया है, आप देख सकते हैं एकदम एक एक दाना एकदम खिला हुआ है उबलने के बाद भी। तो चलिए इसमें हम कॉर्नफ्लोर डाल देते हैं। तो यहाँ मैं देखिए एक से दो चम्मच कॉर्नफ्लोर डालूँगी कोटिंग के लिए। तो हम और आगे देखिए हमने यहाँ पे डाला है लाल मिर्च पाउडर, इसको भी डाल लेते हैं। आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाला है और आधा चम्मच नमक डाला है। तो इन सबको हम मिला लेंगे बढ़िया से, जिसकी जो corn है वो सब एकदम अच्छे से कोटिंग हो जाए। देखिए एक एक दाने के ऊपर बढ़िया से एक लेयर होनी चाहिए, जिसमें कि जब हम इसको फ्राई करें ना तो एक क्रिस्पी फ्राई होकर आए। तो आप देख सकते हैं कितना बढ़िया से कोटिंग किया है। मेरे को थोड़ा सा लग रहा है कि और डालना चाहिए कॉर्नफ्लोर। तो यहाँ मैंने देखिए और कॉर्नफ्लोर का यूज़ किया है, मतलब एक से तीन चम्मच मैंने यहाँ कॉर्नफ्लोर डाला है। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया से कोटिंग हो गया है। तो अब देखिए मैं ऊपर से जो ये दाने हैं ना इसको अलग कर लूँगी एक प्लेट में। तो देखिए ये सारे देखिए दाने हैं जो ये मैं ऊपर निकाल लूँगी एक प्लेट में। उससे क्या है जो एक्स्ट्रा कॉर्नफ्लोर है वो नीचे बाउल में रह जाएगा। और सारे ही देखिए मैंने दाने यहाँ एक प्लेट में निकाल लिए हैं। अब इसको हम फ्राई करेंगे। तो चलिए इसको हम फ्राई कर लेते हैं। यहाँ मैंने गैस पे कढ़ाई रख दिया है, कढ़ाई गर्म हो गई है। यहाँ मैं रिफाइंड ऑयल का यूज़ करूँगी corn को फ्राई करने के लिए। तो एक हम देख लेते हैं डाल के। देखिए इतने ही टेम्परेचर पे हमको इसे फ्राई करना है, जिससे कि हमारी जो corn है वो बहुत क्रिस्पी फ्राई हो। तो यहाँ देखिए मैं सारा corn डाल दूँगी इसमें फ्राई होने के लिए। और आ-, आपको फ्लेम को एकदम स्लो रखना है, हाई नहीं करना है, मीडियम भी नहीं करना है। स्लो फ्लेम पे हमें इसको फ्राई करना है, जिससे कि ये ज़्यादा तेज़ी से लाल ना हो जाए और प्लस ये ज़्यादा फूलने पे चिटकने ना लगे। तो इसलिए स्लो फ्लेम पे फ्राई करेंगे आप तो ये corn जो है कि बहुत अच्छे से क्रिस्पी हो जाएगा और अंदर से भी ये बहुत ही सॉफ्ट भी रहेगा और क्रिस्पी भी रहेगा। तो इसी तरीके से देखिए हमें फ्राई कर लेना है। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया से देखिए एक एक दाना फूल के निकल गया है। तो यहाँ corn हमने फ्राई कर लिया है। अब इसको हम निकाल लेंगे।
देखिए सारे ही कॉर्न हमें निकाल लेने हैं। आप देख सकते हैं कितना क्रिस्पी बना है, देखने में कितना tasty लग रहा है। आप इसको ऐसे भी खा सकते हैं क्योंकि इसमें नमक मिर्ची पहले से ही मैंने डाल दिया था। तो पर मैं इसका एक चाट बनाऊंगी crispy corn का। तो यहाँ देखिए मैं इसको प्लेट में निकाल लेती हूँ। सभी को मैंने प्लेट में निकाल लिया है। अब देखिए इसको मैं यहाँ पे बाउल में डाल लेती हूँ। मैं इसको और भी tasty बनाने के लिए यहाँ मैं एक हरी मिर्च डाल रही हूँ। और देखिए मैंने एक हरी मिर्च डाली है यहाँ पे काट करके। ये धनिया पत्ती है, इसको भी मैं यहाँ डाल दूँगी। थोड़ा सा मैं यहाँ पे नमक भी डालूँगी क्योंकि हमें थोड़ा सा चटपटा बनाना है इसको। ये नींबू का रस लिया है मैंने, एक नींबू का रस लिया है, उसको भी मैं इसमें मिला दूँगी। देखिए ज़्यादा मैंने स्पाइसी नहीं बनाया क्योंकि इसको बच्चे भी बहुत आराम से इसकी प्लेटिंग लगा लेते हैं। तो यहाँ पे हमने एक प्लेट रख लिया है। अब ये क्रिस्पी फ्राई कॉर्न को हम इस प्लेट में डाल लेते हैं। तो देखिए देखने में कितना tasty लग रहा है। बहुत ही कम समय में बहुत झटपट बनने वाला एक रेसिपी बनाया है। तो बारिश का सीज़न है भाई, तो इसी तरीके से आप अपने परिवार के लिए क्रिस्पी फ्राई कॉर्न बना सकते हैं और सबको खुश कर सकते हैं। बच्चे बूढ़े सभी को आप बहुत अच्छे से खिला सकते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करिएगा। Thank you so much.